We are discussing question number 8 of paper 1. ये क्वेश्चन एरोमेटिक और हाइड्रोकार्बन से uh, था। uh, इसमें कुछ रोड मैप टाइप प्रोफाइल दी गई थी जिसमें ए, बी, सी और डी पूछे थे, ए, बी, सी और डी, और इनमें परसेंटेज यील्ड दी गई है और उससे आ, हमें प्रोडक्ट के ग्राम्स पता लगाने हैं। बहुत इजी सी कैलकुलेशन थी। जो रिएक्शन है वो 15 मोल एसिटिलीन से शुरू किया, started with acetylene. Red hot iron tube से जब एसिटाइलिन को हम पास करते हैं तो हम जानते हैं कि आ, 3 मोल एसिटाइलिन के रिएक्ट करके 1 मोल बेंजीन देता है। तो जब यील्ड 80% आ रही है, अगर 100% यील्ड आती तो 15 मोल से 5 मोल बनता, तो यहाँ पर 4 मोल बेंजीन हमें मिलेगा because the yield was given 80%। इसके बाद जो रिएक्शन कराई गई है वो फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन है, और जैसा कि हम जानते हैं A L C L three के साथ फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन जब हम कराते हैं तो कार्बोकेटायन बनने की वजह से रीअरेंजमेंट हो जाएगा और क्यूमीन इसमें प्रोडक्ट मिलेगा। उसकी यील्ड 50% दी गई थी तो ऑब्वियसली ये 2 मोल मिल जाएगा। और जो नेक्स्ट रिएक्शन है वो एक ऑक्सीडेशन प्रोसेस है, क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड ऑक्सीडेशन, जिसमें एसीटोन उन्होंने बता दिया था कि अलग प्रोडक्ट बन रहा है। सो, uh, हमें uh, जहां से आगे बढ़ना है सी से, वो फिनॉल होगा और इसकी यील्ड भी 50% ऑफ दिस, मतलब 2 मोल का 50% यील्ड, तो 1 मोल यहाँ बना। जो लास्ट प्रोसेस उन्होंने पूछा है एसिटाइल क्लोराइड पायरिडीन के साथ, वो एसिटाइलेशन प्रोसेस है जिसमें मॉलिक्यूलर मास 42 बढ़ जाता है और फिनॉल के एसिटाइलेशन पर जो यील्ड दी उन्होंने वो 100% दी, तो नेचुरली 1 मोल से 1 मोल ही मिलेगा। तो उन्होंने जो यील्ड परसेंटेज दिए उसे सही मानते हुए 1 मोल इस पूरे प्रोसेस में 15 मोल एसिटाइलिन से शुरू करेंगे तो 1 मोल फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा और उसका मॉलिक्यूलर मास पूछा कितने ग्राम आ, मिलेगा ये पूछा, तो 136 ग्राम इसका आंसर होगा। Let us discuss question 14 of paper 1. Uh, again this question was uh, from the topic aromatic compounds और इसमें भी रोड मैप प्रोफाइल उन्होंने यूज़ की है जो बहुत ज़्यादा जेईई एडवांस में यूज़ की जाती है। uh, इस बार उन्होंने रिएक्टेंट दे दिया था, उस पर P से रिएक्शन करा के Q बनेगा, Q पे R से रिएक्शन करा के S बनेगा, S पे वाटर से रिएक्शन कराई T बनेगा, एंड then S पे एक और रिएक्शन U से कराएं तो COH बनेगा। और रिएजेंट्स क्या क्या होंगे वो इन्होंने क्वेश्चन में ऑप्शंस में दे रखे थे। ऑप्शंस कुछ इस तरह के थे। हम अगर फाइनल प्रोडक्ट देखें, कार्बोक्सिलिक एसिड, बेंजोइक एसिड बन रहा है। Now naturally पहले स्टेप में उन्होंने इसका रिडक्शन कराया होगा, तो नाइट्रोबेंजीन के रिडक्शन से जो हम टोल्यूडीन बनाएंगे NH2 और उसकी पैरा पर मिथाइल, तो उसके लिए आप H2PD भी यूज़ कर सकते हैं जो ऑप्शन ए में दिया गया है, और SNHCl भी यूज़ कर सकते हैं जो ऑप्शन बी में दिया गया। तो ये दोनों ही आ, सही ऑप्शन थे। यहाँ डाइजोटाइजेशन उसके बाद कराया गया है NaNO2HCl से, तो ऑप्शन ए में आर को NaNO2HCl लिखा है, जबकि आप चेक करें ऑप्शन बी में उसको HNO2 लिखा है। हम तो जानते हैं कि NaNO2HCl आपस में रिएक्शन करके HNO2 ही बनाता है, जो आगे ये रिएक्शन प्रोसीड करता है। तो अभी तक ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल ठीक जा रहे हैं। उससे जो प्रोडक्ट बनेगा डाइजोटाइजेशन वाला S, तो वो यही प्रोडक्ट होगा। जब हम NH2 का NaNO2HCl या HNO2 से रिएक्शन कराएंगे तो N2 प्लस Cl माइनस बन जाएगा। तो ऑप्शन बी तो इसका पूरा के पूरा सही हमें लग ही रहा है। S पर अगर हम वाटर की रिएक्शन कराते हैं तो नेचुरली N2 प्लस एक बहुत ही बढ़िया लिविंग ग्रुप है, वो निकल कर वहां पर OH आएगा। तो जो T प्रोडक्ट बन रहा है वो यहाँ ऑप्शन डी में मेंशन कर रखा है। और Q प्रोडक्ट जो हमने देखा था वो Q प्रोडक्ट हमने इसको रिड्यूस किया था, तो यहाँ पर NH2 होगा। तो ऑप्शन डी में यहाँ पर NO2 ही दिया गया है, सो नेचुरली ये ऑप्शन डी गलत हो जाता है। हालांकि इसका T इन्होंने सही दिया है, R इन्होंने फिर गलत दिया है, तो ये ऑप्शन डी हम इस तरह से एलिमिनेट कर सकते हैं। रही बात ऑप्शन सी की, तो S कंपाउंड जो डाइजोटाइजेशन के बाद उन्होंने बनाया है N2 प्लस Cl माइनस, वो बिल्कुल ठीक है, और उसकी वाटर से रिएक्शन पर ये प्रोडक्ट बिल्कुल ठीक है। हम जानते हैं कि N2 प्लस को हटा के वहाँ पर H लाने के लिए दो रिएक्शंस पॉसिबल हैं। H3PO2 से भी हम ये प्रोसेस करा सकते हैं और इथेनॉल से भी ये प्रोसेस हम करा सकते हैं, दोनों NCERT में मेंशन्ड हैं। तो N2 प्लस को हटा के H यानी बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड से बेंजीन बनाने के लिए हम H3PO2 भी यूज़ कर सकते हैं या इथेनॉल भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो हमारा Q आ, आ, हम S तक जब पहुंचे थे, डाइजोटाइजेशन कर चुके थे, उसके बाद हमने इसको हटाया और यहाँ पर H ले लिया। अब हम जानते हैं कि बेंजीन रिंग पर कोई भी साइड चेन जुड़ी हो तो साइड चेन का ऑक्सीडेशन KMnO4 से हो जाता है और वो ऑक्सीडेशन U में किया गया। तो ऑप्शन ए में भी H3PO2 KMnO4 ये वैलिड लग रहा है, U जो रिएजेंट है, और ऑप्शन सी में भी ये बिल्कुल ठीक लग रहा है। तो ऑप्शन ए, बी और सी इस रिएक्शन का, इस सीक्वेंस का, इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाता है। डी गलत इसलिए हो गया क्योंकि यहां पर जो पहले ये क्यू दिया है वो सही नहीं है।